दिवाली आ गई है तो खूब सारी सफाई, डेकोरेशन, बहुत सारी मिठाई, लेकिन साथ में कुछ नमकीन नाश्ता भी चाहिए होता है। गुलाबी सर्दी ने दस्तक दे दी है। ऐसे में शाम को अदरक वाली चाय हो और उसके साथ क्रंची मंची खारी मिल जाए तो क्या बात है।
हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? होप सो आप सभी बहुत अच्छे होंगे।
आज मैं आपको खारी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये खाने में जितनी टेस्टी और लजीज है उतनी ही बनाने में आसान है। बहुत ही क्रंची मंची, बिल्कुल मार्केट जैसी, मार्केट जैसी कह लो या उससे कहीं गुना अच्छी खारी आज हमारी बनने वाली है। तो चलिए आप और मैं मिलकर बनाते हैं खारी। उसके लिए मैंने यहाँ मलाई से को फेंट के बटर बनाया था। बिल्कुल सिंपल तरीके से जो आपके पास अवेलेबल है चीज़ें, आप उससे ये खारी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत सारे लोग मार्जरीन से बनाते हैं, लेकिन आप घर पे भी आसानी से घी, बटर किसी से भी खारी बना सकते हैं। या मैंने टू टेबल स्पून के आसपास बटर लिया है मलाई का बना हुआ। फिर उसे हम बहुत अच्छे से हल्का होने तक फेंट लेंगे। बिल्कुल जब क्रीमी टेक्सचर इसका आ जाएगा, ये देखिए बिल्कुल हल्का हो गया है। अब इसमें हम एक टीस्पून के लगभग मैदा ऐड करेंगे। एक टीस्पून मैदा इसमें ऐड करेंगे और फिर से इसे फेंट लेंगे। यहाँ पे आपको ऑयल का यूज़ नहीं करना है, ऑयल से खारी का फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा। तो आप बटर, घी, देसी घी चाहे जिसमें खारी बनाकर तैयार कर सकते हैं, पर ऑयल का यूज़ नहीं कीजिएगा। अब ये मैदा और बटर को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। फिर से अच्छे से इसे फेंट लेना है। ये देखिए कितना हल्का बैटर हो गया है। अब इसे हम एक बाउल में निकाल कर रख देंगे। यहाँ मैंने लगभग डेढ़ बाउल के आसपास मैदा लिया है। उसी बड़े बाउल में हम मैदा को निकाल लेंगे। यहाँ मैंने इसको सीव करके लिया है, तो मैदे को अच्छे से छानेंगे तो हल्का हो जाएगा। फिर उसके बाद में यूज़ करें। कोई भी बेकिंग का आइटम बनाने से पहले आप मैदा, आटा जिससे भी बनाते हैं उसे सीव ज़रूर करें ताकि उसकी एयर बबल निकल जाएगी और वो हल्का बन बन जाएगा तो आपकी डिश बहुत अच्छी बनेगी।
उसी बाउल में हमने सारा मैदा निकाल लिया है। डेढ़ बाउल के आसपास आप मेज़रमेंट स्पून से भी मेज़र कर सकते हैं, नहीं तो आप अपने घर के कोई भी बाउल से मेज़र करके बना सकते हैं। एक बाउल का लगभग 200 ग्राम के आसपास नाप होता है, तो उसके अकॉर्डिंग आप डालें। इसमें मैंने सॉल्ट ऐड किया है और यहाँ सिका हुआ जीरा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। सिके हुए जीरे का, इसको सिका हुआ जीरा ही ऐड करना है, प्लेन जीरा आप ना ऐड करें। सिके हुए जीरे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। दो टेबल स्पून के अंदाज़ से मैंने जीरा लिया है, आप चाहें तो उसको स्किप कर सकते हैं। अब इसमें हम बटर ऐड कर रहे हैं। बटर उतना ऐड करना है, आपको मैं बताऊंगी। देखिए, इसको ऐसे हाथ में दबा कर देखेंगे, मुट्ठी बंद मोयन हमारा होना चाहिए, तो ये बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट है। अब यहाँ मैंने बिल्कुल चिल्ड वाटर से इसका डो लगा रही हूँ। इसमें फ्रिज के वाटर का ही इस्तेमाल करें, तभी आपकी खारी अच्छी क्रंची बनेगी। और एक स्टेप मेरा रिकॉर्डिंग में मिस हो गया है, यहाँ एक टीस्पून मैंने लेमन जूस ऐड किया है, वो आप ज़रूर से ऐड करें, तो उससे आपकी खारी बहुत ही फ्लैकी बनेगी और क्रिस्पी बनेगी। इसका जो डो है, रोटी से हल्का सा टाइट डो लगाना है और पानी थोड़ा थोड़ा करके ही आप इसमें ऐड कीजिएगा। जितना भी पानी लगेगा आप देख लीजिए। ये देखिए, बिल्कुल सॉफ्ट डो बनकर तैयार है। इसे हम अच्छे से मसल मसल के तैयार करेंगे। यहाँ मैंने इसकी छः लोई बना ली है। इन बॉल्स को सही से करके रख देंगे, फिर इसकी रोटी बेलेंगे हम। मैदा डस्ट करते जाएंगे और इसकी रोटी बेलते जाएंगे। इसकी जो शीट हमको बनानी है वो एकदम पतली बननी चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा टाइट मैदा लगाएंगे, आटा लगाएंगे आप, तो शीट पतली नहीं हो पाएगी। ये बेल लिया है बिल्कुल पतला सा हमने। ये देखिए, बिल्कुल पतली से इसकी शीट बेल कर तैयार की है। इसकी थिकनेस देख सकते हैं आप, बिल्कुल पतला बेला है। अब इसी तरह से दूसरी इसकी रोटी बेल लेंगे। मैदा डस्ट करते जाएंगे और रोटी बेल लेंगे।
ये देखिए कितनी ट्रांसपेरेंट शीट इसकी बनकर तैयार हुई है, आप देख सकते हैं। इसको आप देखिए, इसमें से हाथ नज़र आ रहा है। इतनी ही ट्रांसपेरेंट शीट आपकी बनकर तैयार होनी चाहिए। जितनी पतली आपकी शीट बनेगी उतना ही अच्छा आपकी खारी बनेगी। देखिए फिंगर्स नज़र आ रही हैं ना उसमें से। इसी तरह से हम रोटी सारी बेल लेंगे। यहाँ आप चाहें तो जीरा की जगह अजवाइन या जो भी फ्लेवर आपको पसंद हो वो आप खारी में डाल सकते हैं, और अजवाइन जीरा ना डालना चाहें तो आप प्लेन खारी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये मैंने छः पेड़े लिए थे, उसकी रोटियां बेल ली है। सारी शीट्स पे अब जो हमने मिक्सचर तैयार किया था मैदा और बटर का, उसको हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। फिर उसके ऊपर सारी रोटी लगाते जाएंगे एक के ऊपर एक। ये फिर से लगा लेंगे। फिर अगेन हम बटर मिक्सचर इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। इसी तरह से हम सारी शीट एक के ऊपर एक लगाते जाएंगे और उस पर बटर लगाते जाएंगे। अच्छे से स्प्रेड होना चाहिए तो ही जो हमारी खारी की परतें हैं वो बहुत अच्छे से खुलेगी। जितना अच्छे से हम बटर लगाएंगे उतना ही अच्छा हमारा खारी की परतें बनेगी। ये लास्ट शीट लगा दी है मैंने इसके ऊपर, उस पर भी हम लगा लेंगे। ये बटर लगा दिया है। फिर इसे हम बुक फोल्ड करेंगे। फिर इसके ऊपर बटर लगा दिया है, अगेन बुक फोल्ड कर दिया है। इसे हम आधा घंटा के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। फिर इसे हम बहुत हल्के हाथ से बेलेंगे। ये जो भी प्रोसेस हम कर रहे हैं बहुत ही हल्के हाथ से करना है। फिर इस पर अगेन हम बटर वाला मिक्सचर लगा देंगे, मैदा डस्ट करेंगे और फोल्ड करेंगे। ये जो सारा प्रोसेस है हमें पंद्रह से बीस मिनट मिनिमम इसको फ्रिज में रखना है, नहीं तो ये जो हम बटर और लगाएंगे तो उससे एकदम सॉफ्ट हो जाएगी और उस टाइम अगर हम बेल उसको शीट को बेलेंगे तो सही से नहीं। ये चार बार हमने प्रोसेस किया है, उसके बाद हमने इसको कट कर दिया है। साइड में से इसकी एजेस हटा देंगे।
अब हम इसको बेकिंग ट्रे में ट्रांसफ़र करेंगे। आप चाहें अगर मसाला मठरी खाना चाह, मसाला खारी खाना चाहते हैं आप तो यहाँ पे आप इसमें हल्दी और कसूरी मेथी या जो भी मसाला आप चाहें वो लगा सकते हैं। इस स्टेज पे थोड़ा सा पानी स्प्रेड करें, उससे आपकी खारी बहुत अच्छी बनेगी। यहाँ 210 डिग्री पे मैंने इसको 20 मिनट के लिए बेक किया है। ये देखिए, खारी हमारी परफेक्टली बनकर तैयार है। लेकिन होता क्या है कि खारी में बहुत सारी परतें होती है तो कभी-कभी हमारी बीच में से कच्ची रह जाती है। तो उसके लिए इस तरीके से आप ये प्रोसेस करें, ऐसी बेकिंग ट्रे ले लें, उसमें खारी को इस ढंग से सारे को जमा देते हैं हम। इस ढंग से अरेंज कर दिया है पूरा ट्रे में। इसको अब हम 10 मिनट के लिए अगेन बेक करेंगे। 10 मिनट के लिए 180 डिग्री पे फिर से हम इसे बेक करेंगे। देखिए एकदम परफेक्ट खारी बनकर तैयार है। तो इस दिवाली पर आप मार्केट से भी खस्ता बेकरी स्टाइल खारी बनाकर तैयार कीजिए और सबको खुश कर दीजिए। और हाँ, आज आप अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो साइड में लगा बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब कर दो ताकि मेरी आने वाली नई नई रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मिलते हैं फिर से नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप भी एंजॉय कीजिए। Thank you, thank you for watching.